सभी किसान साथियों का एक बार फिर से Agro Darpan पर बहुत बहुत स्वागत है। किसान साथियों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे isabgol की फसल जब पक जाती है और उस समय अगर बरसात हो जाती है तो कितना नुकसान होता है, हम इसी के बारे में आज के इस वीडियो में जानेंगे। किसान साथियों, अभी राजस्थान में पश्चिमी विक्षोभ के कारण जगह जगह बरसात हो रही है, तो इसी के तहत यहाँ पर नागौर ज़िले में भी काफ़ी ज़्यादा स्थानों पर बरसात हुई है और कई स्थानों पर अच्छी बारिश भी हुई है, कहीं पर हल्की बारिश हुई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ हल्की बारिश हुई है, लेकिन isabgol की फसल में काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ है। isabgol की फसल में आप देख सकते हैं ये जो सीटे दिख रहे हैं आपको, ये सीटा, इसमें तो दाने हैं, लेकिन इसके अलावा कुछ सीटे ऐसे हैं जिसमें दाना है वो बिल्कुल भी नहीं रहा है। जैसे ये सीटा देखिए, इस सीटे के जो दाने थे वो सारे गिर चुके हैं नीचे और इस सीटे के भी दाने गिर चुके हैं। तो इस तरह से आप देख सकते हैं इसमें तीस चालीस प्रतिशत के लगभग नुकसान हुआ है। चालीस प्रतिशत आसानी से यहाँ पर नुकसान दिख रहा है, क्योंकि जो सीटें हैं वो इस तरह से जड़ करके यहाँ खेत में जो पाइप बिछा हुआ था, इस पाइप पर आप देख सकते हैं इस तरह से दाने उछल करके गिरे हैं। ये दाने यहाँ पर चिपके हुए हैं। isabgol का दाना है वो चिपचिपा हो जाता है जैसे ही इसके पानी लगता है तो, तो इस कारण यहाँ पर पाइप पर ये उछल करके चिपक गए हैं। ये देखिए जो कटी हुई फसल थी ये भी भीग गई है और भीगी हुई फसल के जैसे ही हाथ लगा रहे हैं तो ये दाने उछल करके नीचे ज़मीन पर गिर रहे हैं। तो इस तरह से ये isabgol की फसल है, इसमें नमी बिल्कुल ही सहन नहीं होती है पकी हुई फसल पर। जैसे ही फसल पक जाती है तो इस तरह से ये जड़ने लगती है। आप देख सकते हैं यहाँ पर आज दोपहर को ये बरसात हुई है और मैं अभी पाँच बजे के लगभग, शाम के पाँच बजे के लगभग वीडियो बना रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं ये बरसात से कितना नुकसान हुआ है किसानों को। ये फसल है जिसको अब हाथ लगाते ही जड़ रही है और isabgol की फसल में वैसे भी नमी रहती है तो नमी से ये बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो जाती है और इसके दाने वो नीचे गिरने पर लगते हैं। ये जो आपको पहले दिखाया गया था पाइप, ये खेत में इस तरह से पाइप बिछा हुआ है और इसी पाइप पर दाने चिपके हुए हैं। तो आधी फसल कटी हुई है और आधी फसल खड़ी है। अब कटी हुई फसल में थोड़ा कम नुकसान है और जो खड़ी फसल है इसके दाने हैं वो पूरे के पूरे ज़मीन पर गिर चुके हैं। तो इस तरह से किसानों को थोड़ी बरसात से भी काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो चुका है। यहाँ पर दो तीन आंगल बारिश हुई है तो तीन आंगल बारिश से ये इतना नुकसान हुआ है। कई जगह ओले भी गिरे हैं, तो जिन स्थानों पर ओले गिरे हैं वहाँ पर isabgol की फसल है वो पूरी तरह से समाप्त हो चुकी है और इसके अलावा दूसरी फसलों में भी ओलों से काफ़ी नुकसान हुआ है। तो राज्य सरकार को जिन किसानों के नुकसान हुआ है वहाँ पर तुरंत ही मुआवजा देना चाहिए।
यहाँ पर आप देख सकते हैं ये राजस्थान के नागौर ज़िले का है और नागौर ज़िले में isabgol ki kheti है वो काफ़ी ज़्यादा क्षेत्र में होती है और इस तरह से आप देख सकते हैं ये नुकसान हुआ है। आपको सिट्टे साफ नज़र आ रहे होंगे, जो इनके दाने हैं वो बाहर निकले हुए। तो अब जब भी आप isabgol ki kheti करते हैं तो बिना जड़ने वाला बीज काम में लेकर के ही खेती करनी चाहिए। तो मैं आपको बता देता हूँ एक दो बीज जो बिना जड़ने वाले हैं आप वो ले सकते हैं। एक जैसे सम्राट नाम का बीज है जैनित का, वो आप काम में ले सकते हैं, वो बिना जड़ने वाला बीज है। और इसके अलावा सुंदरम नाम का बीज भी है जो फसल झड़ती नहीं है। इसके अलावा अगर आप फसल बोई हुई काम में लेते हैं बीज तो उसका बीज वो बिना जड़ने वाला है, वो काम में लीजिए। धन्यवाद किसान साथियों।